इस वीडियो में हम कुछ एक्स्ट्रा पेजेस बनाएंगे, जैसे कि login page, sign up page और कुछ और एक्स्ट्रा पेजेस जो आपको इस साइट में चाहिए। तो हम सेम मेथड यूज़ करते हैं, हम कॉपी करते हैं एक पिछले HTML पेज से और बीच में जो कंटेनर सेक्शन था जिसमें हमारा कंटेंट था उसको हम हटा देंगे। वैसे इस सेक्शन में हम नेविगेशन बार भी हटा देंगे क्योंकि नेविगेशन भी नहीं चाहिए आपको साइन अप login page में। उसके बाद मैं एक डिव बनाऊंगा जो हमारा कंटेनर है उसमें। इस डिव को भी हम फ्लेक्स क्लास दे देंगे डी फ्लेक्स से। इसके अंदर मैं एक और डिव बनाऊंगा जिसमें मैं इसको लॉगिन बॉक्स बोलूँगा। तो बेसिकली हम सबसे पहले login page जनरेट कर रहे हैं। इसके अंदर हम फॉर्म यूज़ करेंगे क्योंकि जनरली लॉगिन में आपको इनपुट्स चाहिए। तो मैं कुछ इनपुट टेक्स्ट दे दूंगा, टेक्स्ट या ईमेल आप दे सकते हो, ज़्यादा प्रॉपर रहेगा। प्लेस होल्डर मैं पुट कर दूंगा। क्लास में आप default form control class use कर सकते हो जो BootStrap में काफ़ी अच्छा इफेक्ट देती है। ऐसे ही पासवर्ड आप पुट कर सकते हो और प्लेस होल्डर में पासवर्ड पुट कर सकते हो। लास्ट में एक लॉगिन बटन हम पुट करेंगे जो इस फॉर्म को सबमिट करने के लिए होगा। सेम क्लास आप यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा जस्टिफाई हम करेंगे इस कंटेंट को सेंटर में ताकि पूरा फॉर्म आपका सेंटर दिखाई दे। थोड़ा मैं मार्जिन टॉप से दे देता हूँ या मार्जिन ऑटो से वो अपने आप में सेंटर हो जाएगा, तो काफ़ी दोनों तरह से वो सारा कंटेंट हमारा सेंटर होगा। अब मैं लॉगिन बॉक्स जो क्लास हमने बनाई थी उस थोड़ा सा ग्रे बैकग्राउंड यूज़ कर सकते हैं, वो यूज़ करूँगा। और एक बॉर्डर रेडियस दे देते हैं, थोड़ा सा राउंड रेक्टेंगल जैसा लुक आएगा। और एक पैडिंग मैं टू आर ई एम की पुट कर देता हूँ। अब आप देख रहे हो काफ़ी छोटा दिखाई दे रहा है अभी ये बॉक्स, तो थोड़ा हमने कुछ और इसमें पुट करना होगा। तो फर्स्ट थिंग हम इनके बीच में एक कॉलम फोर दे देते हैं ताकि इसका थोड़ा विड्थ बढ़े। तो कॉल फोर से इसका पेज में विड्थ बढ़ गया है। अब मैं कुछ पैडिंग्स प्रोवाइड कर रहा हूँ। पैडिंग उन चीज़ों को स्पेस प्रोवाइड करने के लिए हम ट्राई कर रहे हैं। तो एक्चुअली इससे स्पेस नहीं होगा क्योंकि वो पैडिंग उसके अंदर है। तो मार्जिन आप पुट कर दो तो आपस में उनका स्पेस दिखाई देगा। तो अभी आपस में थोड़े स्पेस्ड है। बटन थोड़ा वाइट दिखाई दे रहा है तो हम इसको कलर दे देते हैं। तो मैं एक सक्सेस कलर इस पर पुट कर देता हूँ। बटन सक्सेस जो क्लास है BootStrap में, इससे वो ग्रीन दिखाई देगा। इसके अलावा हम मार्जिन टॉप पुट कर देते हैं तो ये मार्जिन पूरे बॉक्स का टॉप से दिखाई देगा। हम साइट का एक नाम भी देना चाहते हैं तो मैं एक डिवीजन क्रिएट कर रहा हूँ। इसमें मैं एच वन हेडिंग और ई शॉपर पुट कर देता हूँ। तो ये अभी साइड में दिखाई दे रहा है, इसको हम सेंटर लाइन करना चाहेंगे। तो मैं पूरे को इससे बाहर पुट कर देता हूँ जो हमारा फ्लेक्स है, क्योंकि ये टॉप पे हमको रखना है। इसको मैं टेक्स्ट सेंटर क्लास पुट कर दूंगा। सेंटर्ड हो गया है। यहाँ पे मार्जिन वाई डायरेक्शन में मैं दे सकता हूँ ऊपर, क्योंकि पहले बॉटम में था, अब दोनों डायरेक्शन में हम दे सकते हैं। अब हमको फुटर में थोड़ा चेंज करना होगा। मैं चाहता हूँ कि फुटर भी थोड़ा फ्लेक्सिबल हो जाए और अपने आप पेज में सबसे नीचे दिखाई दे। तो अभी आप देख रहे हो जैसे फुटर थोड़ा ऊपर आ गया, तो हम ऐसा नहीं चाहते हैं। तो इसके लिए मैं ट्राई कर सकता हूँ कि हम एक फ्लेक्स लेआउट पूरी बॉडी पे ही लगा दें। तो उसमें क्या होगा कि हम कॉलम लेआउट में चीज़ों को अरेंज कर सकेंगे। बट बाय डिफ़ॉल्ट अगर मैं फ्लेक्स लेआउट यहाँ पुट करता हूँ कुछ अजीब से रिजल्ट्स आ रहे हैं। हाँ, अभी ये कॉलम लेआउट काम तो कर रहा है लेकिन अभी भी कुछ वैसा रिजल्ट नहीं मिला है, स्ट्रेच नहीं हुए हैं सारी आइटम्स।
यहाँ फुटर पे एक एम टी ऑटो लगा हुआ है ऑलरेडी। एक बार हम चेक करके देखते हैं डॉक्यूमेंटेशन में कि हम कौन सी क्लासेस यूज़ कर सकते हैं। तो ऑटो मार्जिन्स हम ट्राई करके देख सकते हैं। ऑटो मार्जिन्स में जैसे आप देख रहे हो एम ई ऑटो और इस तरह की क्लासेस देके हम अपने आप उनको अरेंज कर सकते हैं। तो एम ई की जगह मैं एम एस पुट कर देता हूँ। जैसा आप देख सकते हैं कि एम ई ऑटो राइट में पुट करने के लिए है और पुशिंग लेफ्ट में पुट करने के लिए एम एस ऑटो है, तो वो आप ट्राई करके देख सकते हो। बट एक्चुअली ये कॉलम लेआउट है तो शायद हमको दूसरी डायरेक्शन में मार्जिन्स देने होंगे। तो मैं बॉडी पे सबसे पहले कुछ चेंजेस लाता हूँ, जैसे मिनिमम हाइट, क्योंकि हंड्रेड वी एच हाइट यानी वर्टिकल पूरा स्पेस वो ले लेगा, तो उससे हम देखते हैं कि फ्लेक्स पूरा स्ट्रेच हो पाएगा क्या। उसके बाद हम मार्जिन वापस से हम ट्राई करेंगे एम टी ऑटो देने का, इससे ये प्रॉपर हो गया है। तो पहले हमारे पास टॉप से हाइट नहीं थी तो हंड्रेड वी एच देने से वो हमको प्रॉपर हाइट मिल गई और एम टी ऑटो से ही वो स्ट्रेच हो गया क्योंकि कॉलम लेआउट था, अदरवाइज आप एम एस और एम ई ऑटो यूज़ कर सकते थे। अब मैं login page को ही कॉपी करके साइन अप पेज बना रहा हूँ क्योंकि ऑलमोस्ट सेम लेआउट रहने वाला है, बस फॉर्म में कुछ ज़्यादा एलिमेंट्स होंगे जहाँ पे आप अपना नेम वगैरह पुट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं डिफ्रेंशिएट करने के लिए एक में login page लिख देता हूँ और दूसरे में हम वहीं एच टू में साइन अप पेज लिख देंगे। साइन अप पेज में हमको कुछ और चीज़ें चाहिए ईमेल के अलावा, तो जैसे नेम वगैरह भी हम यूज़र का एंटर करवाते हैं फर्स्ट टाइम अगर अकाउंट बनवाना हो तो। पासवर्ड में भी हम उसको दो बार चांस देते हैं। ये सारे फील्ड्स हम एडिट कर सकते हैं। नेम को मैं टॉप पे रख देता हूँ, फुल नेम प्लेस होल्डर मैंने पुट कर दिया है। अब वैल्यू में मैं अलग अलग वैल्यू पुट कर रहा हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट हमने सबमिट बटन यूज़ किया था पहले, बट अब मैं वैल्यू फील्ड से दोनों के बटन टेक्स्ट चेंज कर रहा हूँ। तो एक में लॉगिन दिखाई देगा, जो login page है, इसको सेंटर कर देते हैं तो टेक्स्ट सेंटर से सेंटर हो जाएगा। तो इसमें अभी लॉगिन दिखाई दे रहा है बटन पे, तो एच थ्री मैं पुट कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसको छोटा करके देखते हैं। सेम क्लास साइन अप पे अब यूज़ कर लेते हैं, पर यहाँ पे हम साइन अप लिखेंगे। तो साइन अप पेज देखते हैं, तो ये क्रिएट अकाउंट बटन है और यहाँ पे साइन अप पेज दिख रहा है। क्रिएट अकाउंट में मैं कैपिटल कर देता हूँ, तो अब ये काफ़ी क्लियरली दिखाई दे रहा है। अब कुछ और पेजेस हम क्रिएट करते हैं। जैसे आप देखोगे ऑर्डर सक्सेस होने पे एक अलग तरह का पेज आता है। मैं एक बहुत ही सिंपल ऑर्डर सक्सेस पेज बना रहा हूँ। सेम फिलोसफी यूज़ करेंगे हम, पूरा यही पेज यूज़ करेंगे, डिलीट कर देंगे बीच से फॉर्म और मैं यहाँ पे ऑर्डर सक्सेसफुल लिख दूंगा एच थ्री में। उसके नीचे एक आइकन मैं पुट करना चाहता हूँ ताकि थोड़ा अच्छा दिखे, तो मैं आइकन सर्च करता हूँ सक्सेस से रिलेटेड कोई। तो BootStrap के आइकन्स में मैं सर्च कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं सक्सेस ही सर्च कर लेता हूँ, इससे कुछ आइकन नहीं आया है। चेक मार्क सर्च करता हूँ जो थोड़ा सक्सेस जैसा लगे, तो ये राउंड चेक सर्कल मेरे को अच्छा लग रहा है, तो मैं इसको यूज़ करता हूँ।
और इस पर टेक्स्ट सक्सेस से मैं कलर ग्रीन कर दूंगा। तो इस पेज को ओपन करके देखते हैं कैसा दिखाई दे रहा है ये। तो ये काफ़ी छोटा सा आइकन दिखाई दे रहा है, इसको थोड़ा बड़ा दिखाने की ट्राई करेंगे। सबसे पहले इसको अलाइन कर देते हैं मार्जिन ऑटो से। मार्जिन ऑटो आई थिंक अच्छा आइडिया नहीं है, फ्लेक्स लेआउट है तो हम इसको डायरेक्टली भी टेक्स्ट सेंटर और फ्लेक्स प्रॉपर्टी से सेंटर कर सकते हैं। तो टेक्स्ट सेंटर कर देता हूँ, ये सेंटर हो गया है। अब इसकी थोड़ी साइज़ भी बढ़ानी पड़ेगी, तो F S five font size five से ट्राई करते हैं, थोड़ा सा बड़ा है पर इतना सफिशिएंट नहीं है। तो मैं एक सक्सेस क्लास अलग इस पर दे देता हूँ, सक्सेस आइकन, और सक्सेस आइकन में मैं इसकी फॉन्ट साइज़ कस्टम एंटर कर दूंगा। तो कुछ random may be ten R E M हम पुट करते देखते हैं। अब ये काफ़ी सही दिख रहा है, काफ़ी बड़ा दिखाई दे रहा है। अब एक रैंडम नंबर पुट कर देते हैं, एक एच सिक्स मैं नीचे पुट कर रहा हूँ कि आपका ऑर्डर अभी डिलीवर होने वाला है इतने दिनों में। ये कुछ ऐसा हम टेम्पलेट क्रिएट कर रहे हैं। तो इस तरह का कुछ सक्सेस पेज आप दिखा सकते हैं और इसी तरह का एक फेलियर पेज भी आप दिखा सकते हैं। जैसे कई बार पेमेंट फेल हो जाती है, इसी कोई कॉपी कर लेते हैं और फेलियर पेज बना देते हैं। ऑलमोस्ट मैं सब कुछ बना चुका हूँ, थोड़ी मैसेजिंग चेंज करनी है तो पेमेंट फेलियर लिख देते हैं। यहाँ पे एक सॉरी मैसेज मैं पुट कर रहा हूँ और लास्ट में मैं आइकन भी चेंज कर देता हूँ। आइकन की साइज़ वगैरह तो हम सब सेट कर चुके हैं, तो बस एक आइकन की क्लास चेंज करनी है। तो फेलियर से रिलेटेड डायरेक्ट कोई आइकन नहीं है, तो मैं मे बी इमोटिकॉन पुट कर सकता हूँ, सैड स्माइली जैसा। तो एक इमोजी मैं पुट कर रहा हूँ। इसको ग्रीन में भी नहीं दिखाना चाहिए, तो मैं टेक्स्ट डेंजर यूज़ करके इसको रेडिश कलर दूंगा। इस पेज को ओपन करके देखते हैं, तो आप देख रहे हो यहाँ भी काफ़ी ठीक दिखाई दे रहा है ये फेलियर के हिसाब से। लास्टली मैं एक 404 HTML page बनाता हूँ, जो जनरली साइट में अगर वो कोई भी गलत लिंक पुट कर दे तो आपका सर्वर 404 एक एरर पेज दिखाता है कि आप गलत जगह आ गए हो या फिर ये आइटम अभी अवेलेबल नहीं है। तो मैं इसी की मैसेजिंग थोड़ी सी चेंज कर देता हूँ, क्योंकि ये एक तरह का फेलियर पेज है, और मैं उसको एक लिंक दे दूंगा कि आप जाके होम पेज पे हमारी साइट विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप होम पेज का लिंक दे दें, जो मेरा बाय डिफ़ॉल्ट क्योंकि इंडेक्स पेज में ही होम पेज है तो मैं स्लैश लिंक दे रहा हूँ यहाँ पे। रिफ्रेश करके देखते हैं तो 404 ये पेज है, इस पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हो। ऊपर पेमेंट फेलियर की जगह आप पेज नॉट फाउंड जो कि 404 का एक्चुअल मीनिंग होता है वो पुट कर दो। लिंक भी चेक करके देखें तो ये सही में होम पेज पे जा रहा है।
तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।